हाँ, तो पशु परिचर में जो Maths आ रही है, आपको पता है, मैंने आपको पिछले सेशन में बता भी दिया था कि पशु परिचर के अंदर जो Maths आ रही है उसका काफ़ी बड़ा वेटेज है। और मैं आपको फिर बता दूं, उस टाइम पर मैंने बात की थी कि अगर आपको सिलेक्शन चाहिए, चाहे वो कोई सा भी एग्जाम हो, अभी पीछे BSTC का एग्जाम हुआ था तो उसके अंदर खूब जिन्होंने इंग्लिश को क्या करा, बाइकआउट कर दिया, इंग्लिश नहीं पढ़ते हैं, छोड़ दिया इंग्लिश को, और फिर क्या हालत हो गई। तो जिसने इंग्लिश को भी पढ़ा उसका आज देख सकते हो सिलेक्शन हो रखा है, BSTC पास है। वैसे ही अपन को क्या करना है कि पशु परिचर में खूब सारे लोग ऐसे हैं जो Maths का एक डर है उनके मतलब दिल में, लेकिन डर नहीं है, एग्जाम ठीक है, 10th level का पेपर होगा, इसके अंदर एग्जाम होगा, इसलिए Maths भी अपने ठीक ही लेवल की आएगी, ज़्यादा मुश्किल लेवल की नहीं आएगी। लेकिन मैं इसके लिए बहुत गजब तरीके से, क्योंकि मैं 10th class को 12th class को पढ़ाता हूँ, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपन बहुत ढंग से करने वाले हैं। बस आपको कंडीशन शर्त एक ही है कि मैं जिस अकॉर्डिंग आपको Maths पढ़ा रहा हूँ बस उसको फॉलो करना है, कुछ गाइडलाइन फॉलो करनी है। कैसे कि जैसे आज का अपने टॉपिक लिया क्षेत्रफल, परिमाप और परिधि। जैसे कि आप सोचेंगे परिमाप और परिधि वैसे एक ही होती है, लेकिन वृत्त की परिधि निकाली जाती है और बाकी आयत, वर्ग, इन सबके परिमाप निकाले जाते हैं, Perimeter निकाले जाते हैं। मीडियम चाहे कोई सा भी हो, आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मैं ठीक कर दूंगा सब कुछ, ठीक है। लेकिन अपन इसको आराम से पढ़ेंगे, क्योंकि टॉपिक इस इस टॉपिक के मेरे हिसाब से दो पार्ट रख देता हूं मैं। इस टॉपिक को अपन दो पार्ट में कंप्लीट करेंगे। एक पार्ट में अपन रखेंगे जैसा रेक्टेंगल है, आयत, आयत जो है उस आयत से संबंधित सारे प्रश्न करेंगे, बिल्कुल बेसिक्स हैं, बेसिक से टॉप पर जाएंगे। फिर अपन स्क्वायर ले लेंगे, अगर दो की जगह तीन भी बन गए पार्ट तो कोई बात नहीं, ठीक है। लेकिन 40 45 50 मिनट की अपन क्लास अब डेली रोज लिया, डेली एक क्लास जो है अपन लिया करेंगे, ठीक है। इसके बाद में अपन, मैं जल्दी वापस थोड़ी स्पीड में आ रहा हूं, तो अपन जीके भी एक बार फिर से कर लेंगे। वैसे काफ़ी जीके अपना MV Classes के ऊपर अपलोड है, आप उसकी हेल्प ले सकते हो, लेकिन अपन फिर से उसको भी पढ़ेंगे। साइंस भी करा दूंगा मैं, चिंता नहीं करें। तो आज का क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले थोड़ी बेसिक्स की बातें जान लेते हैं। वो पूरी बात पहले इस क्वेश्चन को मत देखना आप, है ना, पहले अपन थोड़े बेसिक जानते हैं। अपन ने बात की है आयत की, आज अपन पूरी जानकारी लेने वाले हैं आयत। थोड़ा सा रेक्टेंगल के बारे में जान लेते हैं, है ना, इंग्लिश में बोलते हैं इसको रेक्टेंगल। तो देखो आयत क्या होता है, ऐसा आयत होता है। पहली बात तो नॉर्मल बेसिक नॉलेज समझो, आयत जिसकी ये लंबाई होती है, चौड़ाई होती है, ठीक है, जैसे यानी आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, लंबाई होती है, और ये बी, बी मतलब चौड़ाई, एल का मतलब लंबाई, बी का मतलब ब्रेथ, चौड़ाई। आमने सामने की भुजाएं इसकी बराबर होती है, ऑपोजिशन है ना, ऑपोजिट साइड, और हर एंगल 90 डिग्री का होता है। ये रेक्टेंगल की कुछ खास बात है, एक आयत कुछ खास बात है। फिर बात आती है आयत के कुछ फॉर्मूलों की। तो आयत का जो क्षेत्रफल होता है, मतलब जो एरिया होता है, उसका फॉर्मूला होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, एल इंटू बी। दूसरी बात, आयत का जो परिमाप होता है, परिमाप का मतलब हो गया Perimeter, ठीक है। Perimeter होता है टू ब्रैकेट में एल प्लस बी, यानी कि दो ब्रैकेट लंबाई प्लस चौड़ाई, न कि लंबाई इंटू चौड़ाई, इंटू नहीं होगा वो तो एरिया में होगा, क्षेत्रफल में लंबाई इंटू चौड़ाई होगा, परिमाप में टू एल प्लस बी। फिर एक तीसरा फॉर्मूला आता है आयत का विकर्ण। ये जो विकर्ण होता है ना, ये डायगोनल, ये जो डायगोनल है, ये आयत का विकर्ण जो है, इसे विकर्ण बोला जाता है। ये विकर्ण हो गया, ये विकर्ण हो गया, ठीक है, डायगोनल। तो इस हिंदी में बोलते हैं इसको विकर्ण, इंग्लिश में बोलते हैं इसको डायगोनल। डायगोनल का फॉर्मूला होता है, जैसे ये मैं सपोज इसको नाम दे दूं ए बी सी और ये डी, ठीक है। तो हमें अगर मुझे ए सी निकालना है, भाई डायगोनल विकर्ण तो ए सी निकालना है, तो अगर मुझे विकर्ण ए सी निकालना है तो इसका फॉर्मूला हो जाएगा ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। जो बाकी की दोनों भुजाएं हैं ना, उनका स्क्वायर कर दो, ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो ये बेसिकली तीन फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, ठीक है। एक तो एल इंटू बी क्षेत्रफल, एक इसका Perimeter two L plus B, और विकर्ण हो गया दोनों भुजाओं का स्क्वायर अंडर रूट में। ये बेसिक से क्वेश्चन है, बाकी अपन और कितने टाइप के क्वेश्चन बनेंगे वो अपन ले लेंगे, लेकिन मेरे हिसाब से आपको ये फॉर्मूले तो याद हो गए होंगे, लिख लो इसको एक बार साइड में, तीनों चारों फॉर्मूले और ये डायग्राम भी, ठीक है। चलिए अब इस क्वेश्चन को अपन करते हैं। जैसा कि ये फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन का सोल्यूशन देखते हैं अपन। एक आयताकार भूखंड की लंबाई, भूखंड का मतलब है कोई खेत हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, प्लॉट हो सकता है, उसकी लंबाई और चौड़ाई क्रमशः आपको 40 मीटर और 30 मीटर दी हुई है। आपको भूखंड का पहले क्षेत्रफल निकालना है और विकर्ण की लंबाई भी निकालनी है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो सीधा फॉर्मूला कि आयत का क्षेत्रफल का फॉर्मूला आता है एल इंटू बी। मैं थोड़े शॉर्ट में कराऊंगा ज्यादा, क्योंकि टाइम वेस्ट नहीं करना ना, कंपटीशन का जमाना है, कंपटीशन का वहां वहां पर आपको फिक्स टाइम मिलेगा। तो अब सीधा लिखूंगा एरिया, भाई क्षेत्रफल निकालने पर, तो क्षेत्रफल के लिए हो जाएगा एल इंटू बी। एल दे रखा है चालीस इंटू तीस, तो सीधा मल्टीप्लाई कर दो, जीरो जीरो दो तो जीरो लगा दो और चार तीन बारह, समझ में आ गई। तो यानी कि चालीस इंटू तीस का हो गया बारह सौ मीटर स्क्वायर, हिंदी में बोल सकते हो वर्ग मीटर, दोनों ही बात सही है। ध्यान रखें जब भी क्षेत्रफल निकालते हो मीटर स्क्वायर लगता है, वर्ग मीटर होता है आंसर में, ठीक है, ये वैल्यू जरूर ध्यान रखना। चलो ये तो आ गया बारह सौ मीटर स्क्वायर, तो इसका क्षेत्रफल आ गया। फिर आपको निकालना है आयत के विकर्ण की लंबाई। विकर्ण कौन सा होता है, एक बार तो बना देता हूं, ये विकर्ण, ये विकर्ण, ठीक है। और सपोज मैंने कहा था एबीसीडी अगर नाम देते हैं अपन इसको, तो ए सी हमको निकालना है, तो ए सी का फॉर्मूला हो जाएगा ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। तो बताओ ए बी क्या थी, लंबाई थी, तो ए बी आपको पता है चालीस मान लो, बोलिए तीस मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, ओके। तो चालीस का स्क्वायर, क्योंकि आपको पता है भाई ये लंबाई होती है चौड़ाई होती है, और वो हमें चालीस और तीस दे रखी है, ठीक है, ओके। चालीस का स्क्वायर प्लस तीस का स्क्वायर, ठीक है, तो अंडर रूट के अंदर आ जाएगा सोलह सौ प्लस नौ सौ, ठीक है, दोनों को जोड़ेंगे तब हो गए पच्चीस सौ, टू फाइव जीरो जीरो। तो ए सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, आपको पता है पच्चीस सौ का होता है पचास, ठीक है ना। कैसे होता है वैसे तो मोटा मोटी आप अंदाजा भी लगा सकते हो, पच्चीस का पाँच, दो जीरो का एक जीरो। वैसे नहीं आता हो कि बड़ी वैल्यू हो तो आप ऐसे दो दो के जोड़े बना लिया करो, मतलब एलसीएम टाइप कर लो। तो ये हो जाएंगे आपके साढ़े बारह सौ, फिर दो से करोगे तो आपके छः सौ पच्चीस है ना, फिर पाँच से करोगे तो एक बार, फिर दो बार एक सौ पच्चीस, फिर पाँच से करोगे तो दो और पाँच, फिर पाँच से करोगे तो ये पाँच और ये पाँच और ये पाँच, खत्म। दो दो के जोड़े बनते हैं, एक जोड़ा एक जोड़ा और एक जोड़ा, यानी कि दो ले लो, पाँच ले लो, पाँच ले लो, तो पच्चीस इंटू पचास, तो पचास आ गए। बस वर्ग बना रहे तो दो दो के जोड़े बनाए जाते हैं, इतना सब करने की जरूरत नहीं, कॉमन सेंस अप्लाई करो। पच्चीस का पाँच होता है, दो जीरो का एक जीरो लेना है, रूट से बटाते हैं, ठीक है। तो ए सी आ गया पचास, तो समझ में आपको आ गई, दोनों आंसर आ चुके हैं। विकर्ण की लंबाई तो पचास आंसर है और आपके क्षेत्रफल है बारह सौ मीटर स्क्वायर, ठीक है। ऑप्शन के अंदर ऐसे होंगे जैसे ए ऑप्शन दे देगा लाइन वाइज बारह सौ मीटर स्क्वायर कोमा पचास या फिर पचास कोमा बारह सौ, लेकिन हमें वही ध्यान रखना है पहले क्या पूछा, तो पहले एरिया पूछा था उस पर टिक कर देंगे, ठीक है। सिंपल सिंपल से क्वेश्चन आते हैं, ये था फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड लेते हैं, एक आयत की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर है, बिल्कुल ये अगर अपन डायग्राम बनाए ना तो आप आराम समझ सकते हो, आयत ये लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर है, विकर्ण की लंबाई, विकर्ण की लंबाई है आपके सत्रह सेंटीमीटर, ठीक है। और आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करो, आराम समझो, ये अगर पंद्रह तो ये भी पंद्रह ही होगा, आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, आयत की लंबाई है। तो उसने कहा कि आयत की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, इसके विकर्ण की लंबाई सत्रह सेंटीमीटर है, और फिर आयत का क्षेत्रफल निकालो, मतलब आयत का एरिया निकालो। अब आप सबको पता है कि एरिया का फॉर्मूला होता है एल इंटू बी। आपको पता है कि एल तो दिया हुआ है पंद्रह, मतलब एल तो हमारे पास आ गया, बस बी का पता चल जाए, ये ब्रेथ तो काम हो जाए, हमें पता है। फिर एक बेसिक क्वेश्चन क्या पता है कि आयत का हर कोण जो होता है ना, हर एंगल वो नब्बे डिग्री का होता है। आयत का प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री का होता है, और नब्बे डिग्री के जो अब बन गया त्रिभुज, ये एक त्रिभुज बन गया, मैं इसको एक नाम दे दूं एबीसी, बड़ी ध्यान से समझना। आयत का प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री होता है और ये एक त्रिभुज बन गया, क्योंकि हमें तो सिर्फ विकर्ण से ही हेल्प, इसकी हेल्प से ही ये वाली साइड निकालनी है। तो ये त्रिभुज कैसा बन गया, ट्रायंगल कैसा बन गया, समकोण त्रिभुज, राइट एंगल ट्रायंगल, क्योंकि इसमें नब्बे डिग्री का कोण है और समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लगता है, और किसी भी त्रिभुज में नहीं लगता। समकोण जो राइट एंगल ट्रायंगल उसमें पाइथागोरस थ्योरम लगती है। ये इसका मान लो कि आपको पता है नब्बे डिग्री है ना, तो नब्बे डिग्री सामने वाली भुजा कर्ण होती है हाइपोटेनियस, ये बेस और परपेंडिकुलर। तो आपको पता है कि हाइपो जो ए सी का स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर होता है, बिल्कुल सही बात है, ये होता है। ए सी आपको सत्रह दे रखी है, सत्रह का स्क्वायर, ए बी पंद्रह का स्क्वायर और बी सी का स्क्वायर दे नहीं रखा, ठीक है। बी सी तो हमें निकालना है, ये तो निकालना है, जो जो वैसे तो त्रिभुज की तो हो जाएगी ऊंचाई और हमारे लिए हो जाएगी चौड़ाई, ठीक है, बिल्कुल सही है। सत्रह का स्क्वायर टू एट नाइन होता है, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है, दो सौ पच्चीस, और A B C, B C का स्क्वायर बी सी स्क्वायर रहेगा। अब इसको इधर ले आओ तो मैं एक स्टेप खा लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, ताकि टाइम बच जाए। इसको माइनस कर दो, ये लो बी सी स्क्वायर, तो क्या बच जाएगा, नौ में से पाँच गए तो चार और आठ में से दो गए तो ये बच गए, ठीक है, बी सी स्क्वायर। अब आप सबको पता ही ये स्क्वायर आता है रूट में, एक बार बताऊंगा फिर बार बार नहीं खोलेंगे, ये लो, और चौंसठ का होता है आठ, ठीक है, तो बड़ा ईजी है ना। बी सी आ गया आठ, इसका मतलब ये आठ सेंटीमीटर आ गया तो हमारे पास में चौड़ाई चाहिए थी आठ आ गया, और अब इसको मल्टीप्लाई कर दो, क्षेत्रफल आ जाएगा आठ पंजे चालीस, हासिल लग जाएगी चार, और आठ चार हासिल लग जाएगी तो बारह हो जाएंगे ना पूरे, तो बारह सेंटीमीटर या सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आंसर एक सौ बीस। तो आंसर क्या हो गया, 120 सेंटीमीटर स्क्वायर आपके आंसर हो गया, ठीक है। फिफ्टीन एट वन ट्वेंटी, पंद्रह एट एक सौ बीस। तो वेरी सिंपल है, बस क्वेश्चन के सिस्टम मतलब पैटर्न बदल रहा है, बाकी वेरी इजी है, ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखो, फिर एक आयत का क्षेत्रफल आपको पहले से दिया हुआ है दो सौ बावन वर्ग सेंटीमीटर, आपको आयत का क्षेत्रफल दे दिया, ठीक है, और इसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात दिया हुआ है नौ अनुपात सात। ये क्वेश्चन बड़ा गजब का है, ठीक है। हमने देखा कि हमारे पास में एरिया दिया हुआ है, एरिया का फॉर्मूला होता है एल इंटू बी, वो दिया हुआ है दो सौ बावन। आराम से समझो, आयत का क्षेत्रफल दो सौ बावन दिया हुआ है, और आयत का क्षेत्रफल होता है क्या है, लंबाई इंटू चौड़ाई, तो लंबाई इंटू चौड़ाई ही दो सौ बावन है, ठीक है। अब उसने कहा कि लंबाई चौड़ाई का रेशो नौ अनुपात सात है, तो एक चीज का जरूर ध्यान रखना, जब भी कोई क्वेश्चन अनुपात में आए उसको आपको x के साथ में कंपेयर करा के खोलना है। मतलब इसका ये हुआ कि लंबाई तो है नाइन एक्स इंटू चौड़ाई है सात एक्स, बस बराबर दो सौ बावन। समझ में आ गई? नौ सत्तर तिरसठ, सिक्सटी थ्री, तिरसठ एक्स स्क्वायर, देखो नौ सत्तर तिरसठ x into x, x square बराबर दो सौ बावन, तो एक्स स्क्वायर बराबर दो सौ बावन अपनी जगह रहेंगे, तिरसठ आ जाएगा नीचे, सिक्सटी थ्री आ जाएगा नीचे। इसको आराम से आप काट दो। कैसे कटेगा कि दो और पाँच सात, सात और दो नौ, तीन की टेबल से कटेगा और ये भी तीन की टेबल से कटेगा। आपस में नंबर को प्लस कर लो, अगर वो तीन के पहाड़ी में आते हैं तो तीन से कट जाएंगे। ये तीन की टेबल से कट गया इक्कीस बार, ये तीन अट्ठे चौबीस बच गया तीन चौक और इक्कीस चार चौरासी, यानी एक्स स्क्वायर बराबर आ गया एट्टी फोर। अब आपको पता है स्क्वायर जाता है रूट में, ये लो साहब, और सॉरी चौरासी लिख दिया मैंने, चौरासी तो कट गया ना भाई, इक्कीस चार चौरासी, चार बार कट गया तो एक्स स्क्वायर चार आ गया, और ये स्क्वायर जाता है रूट में, भाई स्क्वायर हट जाएगा इसका तो एक्स अकेला बन जाएगा चार, तो एक्स की वैल्यू आ गई दो, चार का दो होता है। एक्स की वैल्यू दो आने का मतलब ये हुआ, उसने पूछा है क्या इसकी परिमिति कितनी है। परिमिति का मतलब होता है परिमाप। अब ये भी आप समझना, परिमिति का दूसरा नाम परिमाप होता है, मतलब पेरीमीटर। इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको, पेरीमीटर बोलते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो पेरीमीटर का फॉर्मूला क्या होता है, दो ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, तो मतलब हमें लंबाई और चौड़ाई निकालना जरूरी था, इसलिए हमने एक्स की वैल्यू निकाली। और अब हम वापस जाएंगे, हमें पता है कि लंबाई तो है नौ एक्स और चौड़ाई है सात एक्स, भाई यही तो है, हमने मानी थे ना यहाँ पर, बिल्कुल। तो नौ इंटू एक्स, नौ इंटू एक्स, एक्स का मतलब है दो, तो लंबाई तो हो गई अट्ठारह, ये सात इंटू एक्स ये हो गई चौदह, फोर्टीन हो गई। अब हम निकाल लेंगे परिमाप, और आयत का परिमाप होता है दो ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, तो दो ब्रैकेट में लंबाई कितनी, अट्ठारह, और ये चौदह, तो क्या आंसर हो गया आपके, आठ चार बारह से लग जाएगी एक, बत्तीस को दो से गुणा कर लो चौंसठ, ठीक है ना, सिक्सटी फोर आंसर आपका हो गया। इसने परिमिति पूछी थी, परिमाप पूछा था, तो सिक्सटी फोर आंसर। वेरी इंपॉर्टेंट है ना, कोई दिक्कत नहीं है, वेरी इजी है, सोच के करो। फिर भी कोई इश्यू बन जाए कि इस क्वेश्चन में इस टाइम पर ये मेरा डाउट है तो कमेंट कर देना, सोल्यूशन नेक्स्ट पार्ट में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, एक आयताकार प्लॉट है, ठीक है, एक आयताकार प्लॉट की लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात दिया हुआ, आपस में रेशो दिया हुआ है आठ अनुपात पांच, सेम वही बात, लंबाई हो जाएगी आठ एक्स, चौड़ाई हो जाएगी पांच एक्स। मैंने कहा था ना कि जब भी अनुपात या रेशो में चीज दे रखी हो तो आपको उसको तुरंत एक्स के साथ कंपेयर करना है। यदि चौड़ाई लंबाई से साठ मीटर कम है, क्वेश्चन बहुत गजब का है, यदि जो चौड़ाई है ना, चौड़ाई वो लंबाई से साठ मीटर कम है तो बताओ इस आयत का परिमाप या परिमिति क्या होगी। मतलब हमें निकालना है दो ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, क्योंकि आयत का परिमाप यही तो होता है भाई, ये निकालना है, उसके पास पहुंचना है। और हमारे पास में लेंथ और ब्रेथ इस तरीके से दी हुई, लंबाई चौड़ाई आठ एक्स और पांच एक्स दी हुई है, लेकिन जो शर्त है ना ये वाली, ये इसको फॉलो करना है। आप हमेशा ध्यान रखना, बहुत गजब की चीज सिखाने वाला हूं जो शायद आज के बाद आपके डाउट रहने वाला नहीं है, कि जब भी आपको ये कहे ना इसे इतनी ज्यादा इतनी कम ऐसा कहे, हमेशा आपको उसको बराबर करना है। फिर सुन लो, जब भी आपसे कहे कि इसकी लंबाई इतनी ज्यादा है, किसी की लंबाई इतनी कम है, या फिर ऐसा ऐसा है, तो हमेशा उन दोनों को बराबर करना है, ठीक है। मतलब लंबाई बराबर चौड़ाई करना है। अगर लंबाई आठ एक्स है, ठीक है, चौड़ाई पांच एक्स है, ठीक था, लेकिन ये कह रहा है कि यदि चौड़ाई लंबाई से साठ मीटर कम है, किससे, लंबाई से चौड़ाई साठ मीटर कम है, तो भाई ये इससे साठ कम है, तो इसमें अगर मैं एक बात बताऊं साठ जोड़ दूं तब दोनों बराबर हो जाएंगे ना, बस ये समझना है। मतलब मैं ये कह रहा हूं कि जो लंबाई है, ये देखो लंबाई से जो चौड़ाई है वो साठ कम है, हमें तो बराबर करना है, बराबर करना तो साठ उसमें जोड़ दो ताकि वो ऊपर उठ जाए, या फिर इसमें से साठ माइनस कर दो, लेकिन माइनस के झमेले में पड़ते ही क्यों, अपने तो एक सिस्टम है कि उसमें जोड़ दो। किसमें जोड़ दो, जो कम है, हमेशा जो कम है उसमें जोड़ दो, दोनों बराबर आ जाएंगे। बस यही चीज सीखनी थी, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। इस क्वेश्चन ने जैसा कहा था वैसा ही हम कर देंगे। इसने कहा कि आठ एक्स बराबर पांच एक्स प्लस साठ, पांच एक्स इधर आ जाएंगे तो आठ एक्स में से पांच एक्स भाई अभी प्लस के इधर आके माइनस के हो जाएंगे, तो बच गए तीन एक्स, तीन एक्स बराबर साठ, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी बीस, क्योंकि तीन आ जाएगा बटे में कट जाएगा, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी बीस। अब कोई दिक्कत नहीं है। लंबाई क्या थी, आठ एक्स थी, चौड़ाई क्या थी, पांच एक्स थी।
एक्स की वैल्यू आपके पास आ चुकी है, आठ इंटू बीस, ये हो जाएगा पाँच इंटू बीस, वो हो जाएगा एक सौ साठ, ये हो जाएगी सौ सेंटीमीटर है, मीटर है, लगा दो मीटर। यानी कि लंबाई तो एक सौ साठ, दो, अब रख दो यहाँ पर, क्योंकि मैं परिमाप ही तो निकालना है, लंबाई चौड़ाई हमारे पास आ चुकी है। लंबाई हमारे पास में एक सौ साठ, एक सौ साठ और चौड़ाई हमारे पास में हंड्रेड, ठीक है। तो टू ये हो गए दो सौ साठ, दो सौ साठ को मल्टीप्लाई कर दो, जीरो बारह हासिल लग जाएगी एक, पाँच सौ बीस आपका आंसर, मीटर से मीटर लगा दो बस। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। बस करना क्या है, कंडीशन एक ही लिख देता हूं साइड में यहां पर कि जो छोटा है, छोटा या कम है, जो कम है उसमें जोड़ दो, उसमें जोड़ दो, जोड़ दो, ठीक है, उसमें जोड़ना, ये ट्रिक है। दोनों को बराबर करना है, किसी को बड़ा छोटा नहीं रखना। अगर ये कम है तो इसको बढ़ा दो बेचारे को ताकि बराबर आ जाए, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। अगला देखो, एक आयताकार खेत है, वापस क्वेश्चन, क्योंकि अपन जितने भी आयत से संबंधित प्रश्न बनाएंगे वो कर रहे हैं अपन। एक आयताकार खेत की लंबाई उसकी चौड़ाई से 48 मीटर अधिक है। वापस एक आयताकार खेत है, उसकी जो लंब, एक तो लंबाई होती है, एक चौड़ाई होती है। भाई रेक्टेंगल में और होता क्या है, एक आयताकार खेत की लंबाई जो है उसकी चौड़ाई से 48 मीटर ज्यादा है। तो क्या आपको पता है क्या चौड़ाई कितनी? नहीं पता। तो माना कि चौड़ाई एक्स है, माना कि चौड़ाई एक्स है, तो लंबाई हो जाएगी एक्स प्लस अड़तालीस। समझ में आई नहीं आई? बिल्कुल सही है। यानी कि आयताकार खेत की लंबाई चौड़ाई से 48 मीटर अधिक है, तो माना कि, क्योंकि जिससे, ये भी ध्यान रखना, जिससे छोटी या बड़ी है, जिससे छोटी या बड़ी या कम या ज्यादा, एक ही बात है, कम या ज्यादा है, ज्यादा है, उसको एक्स मानना है, उसको एक्स मानना होता है। बहुत गजब की बातें बता रहा हूं, बिल्कुल बेसिक्स हैं। जो मैथ्स में जीरो है ना वो भी हीरो बन जाएगा अगर दिल में है मैथ्स पढ़ने की तो, ठीक है। इसने क्या कहा कि उस आयताकार खेत की लंबाई चौड़ाई से, तो मान लेते हैं, क्योंकि उसने क्या चौड़ाई से, तो क्या आपको पता है कि चौड़ाई कितनी? नहीं पता भाई, चौड़ाई का जब पता ही नहीं होगा अड़तालीस जोड़ोगे किसमें, सही बात है। माना कि अगर चौड़ाई एक्स है तो लंबाई एक्स प्लस अड़तालीस है, क्योंकि चौड़ाई से लंबाई ज्यादा है, ठीक है ना, तो जिससे ज्यादा है उसको एक्स मानना है, ओके। और परिमाप दिया हुआ है, परिमाप का मतलब Perimeter दिया हुआ है 800 बस। और हम अच्छी तरह जानते हैं परिमाप के नीचे परिमाप का फॉर्मूला लगाओ, वो होता है दो लंबाई प्लस चौड़ाई, 800, दो का दो, लंबाई की जगह तो रख दो एक्स प्लस अड़तालीस, लंबाई कितनी एक्स प्लस अड़तालीस है, और चौड़ाई कितनी है ओनली फोर एक्स है, और वही 800 है।
ये जो दो मल्टीप्लाई में ये आ जाएगा इधर, तो ये इससे कट जाएगा, आठ सौ बाई नीचे आएगा ना दो, तो चार सौ बन जाएगा, ठीक है। मैं थोड़ा शॉर्ट में कर रहा हूँ, एक्स और एक्स हो गया टू एक्स, एक बार चलो पूरा कर देता हूँ, वरना क्या पता कुछ बच्चों का इशू भी रहता है भाई। चलो मैं एक बार ही पूरा कर देता हूँ, बराबर चार सौ, ये तो समझ में आ गया ना, वो जो दो था उसके नीचे आ गया। अब एक्स और एक्स हो गया टू एक्स, टू एक्स बराबर चार सौ अड़तालीस को भेज दो इधर, अड़तालीस इधर आ जाएंगे ना, तो टू एक्स बराबर कितना बच गया, तीन सौ बावन, थ्री फिफ्टी टू बच गया ना, ध्यान से समझना, थ्री फिफ्टी टू, दस में से आठ गया तो दो, हाँ सही है, तो x की वैल्यू आ जाएगी three fifty two upon two, तो x कितना हो जाएगा, x हो जाएगा एक बार, फिर आपके सात बार और छह बार, वन सेवेंटी सिक्स आपके x की वैल्यू आ गई, ठीक है, ओके। अरे चार सौ कैसे हो तो समझ गया ना, दो का भाग चला गया आठ सौ में तो चार सौ हो गया, ठीक है। अब सुनो, x की वैल्यू 176 आ गई, अब कोई दिक्कत नहीं, लंबाई में रख दो इस x की जगह, तो लंबाई हो जाएगी 176 प्लस अड़तालीस, है ना, आठ छः चौदह से लगी एक, सात चार ग्यारह बारह से लगी एक, दो सौ चौबीस, तो लंबाई तो होगी दो सौ चौबीस, और x, x तो एक सौ छिहत्तर है तो चौड़ाई होगी एक सौ छिहत्तर, दोनों आ चुके। बस उसने पूछा क्या था, क्षेत्रफल कितना होगा, तो क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है एल इंटू बी, लंबाई कितनी दो सौ चौबीस इंटू वन सेवेंटी सिक्स, बस ये मल्टीप्लाई बाय आपको करके देखना पड़ेगा, कर लेता हूँ चलो। वन सेवेंटी सिक्स है, छः चौक चौबीस, दो बारह और दो चौदह, हाँ से लगी एक, बारह और एक तेरह, एक बार देख लें मल्टीप्लाई में गलती ना हो, अट्ठाईस हाँ से लग जाएगी दो, चौदह और दो सोलह, फिर हाँ से लग जाएगी एक, चौदह और एक पंद्रह, ठीक है। फिर अपन करते हैं इसे चार दो दो, तो क्या आंसर आ गया, चार आठ चार बारह से लग जाएगी एक, चौदह से लग जाएगी एक, ये आपके दो दो चार और पाँच नौ तीन, शायद सही होगा, आप देख लेना मल्टीप्लाई में गलती हो तो आप एक बार चेक कर लेना। थ्री नाइन फोर टू फोर आपका मीटर स्क्वायर आपका, या वर्ग मीटर बोल दो, आपका आंसर हो जाएगा। तो कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन कितने भी वो घुमा के पूछें, आप अगर इनकी सबकी प्रैक्टिस कर लेते हो तो आपकी कोई डाउट नहीं रहेगा, बस थोड़ी प्रैक्टिस की कमी है, ठीक है। पहली बार ऐसा लगेगा कि ये क्या है, दोबारा दूसरी बार पढ़ो, फिर तीसरी बार पढ़ो, सेम पढ़ते जाओ, बस ज़्यादा मत पढ़ो, जो मैं मैटर दे रहा हूँ बस उतने से को पढ़ लो। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बहुत गजब का सेशन होने वाला है आज का। अपन हर सेशन को 45-50 मिनट के बीच में रखेंगे ताकि आप उसको अपडेट कर पाओ, दिन भर में उसको तैयार कर पाओ। एक आयताकार क्षेत्र के चारों ओर घूमने पर एक व्यक्ति 6 किलोमीटर की दूरी तय करता है, ठीक है। इसका मतलब आप पहले क्वेश्चन का सेंस समझो कि ये एक आयताकार है, ये एक आयताकार रेक्टेंगल की शेप का खेत है। एक बंदा है जो इसको यूं घूमना स्टार्ट करता है, ठीक है, घूमना स्टार्ट करता है और इसके चारों ओर एक चक्कर काटता है, ठीक है, चक्कर काटता है तो 6 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर करता है। तो एक बात का हमेशा ध्यान रखना, कि रेक्टेंगल यानी आयताकार अगर कोई खेत हो और उसके चारों ओर कोई बंदा चक्कर काट रहा हो, चाहे वो आयताकार हो, चाहे वर्गाकार हो, चाहे कोई सा वृत्ताकार हो, कैसा भी हो, अगर बाउंड्री बाउंड्री कोई बंदा घूम रहा है तो हमेशा वो परिमाप होता है। क्या होता है? Perimeter होता है, ठीक है। ये हमेशा ध्यान रखना है। लेकिन जैसा आप आप कमरे में बैठे हो, जिस कमरे में आप स्टडी कर रहे हो, इस कमरे की कमरे को देख लो आप, अगर आप बाउंड्री बाउंड्री पर कोई रस्सी बांध रहे हो, ऐसा मान लो रस्सी बांध रहे हो, तो वो उस, उस कमरे का आपको परिमाप निकालना है, Perimeter. लेकिन उसी कमरे में अगर फर्श डालें अपन, ठीक है, आंगन जो होता है फर्श डालें, तो वहां पर अपन Area निकालते हैं। ये थोड़ी सी बातें आपको कॉमन सेंस वाली ध्यान रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर बंदा बाउंड्री बाउंड्री घूम रहा है, इसका मतलब वो जो है वो उसका आयत का परिमाप है, और आयत का परिमाप रेक्टेंगल का Perimeter होता है दो लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर, ठीक है, वही छह, समझ में आ गई बिल्कुल। इसका मतलब ये हुआ। अब L plus B हो गया तीन, आप सब समझते हो कि दो का भाग चला गया छह में, इक्वेशन बड़ी गजब की बन गई, ठीक है। ऐसे ही एक चीज और दी हुई है कि यदि इसका Area दो वर्ग किलोमीटर, मतलब इसका क्षेत्रफल दो वर्ग किलोमीटर का मतलब है किलोमीटर स्क्वायर, यानी L इंटू बी वो दे रखा है आपको दो, तो दोनों बातें दी हुई, क्योंकि क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, दोनों बातें दी हुई। देखो होने को तो ये दोनों तरफ बहुत साइड स्क्वायरिंग करेंगे लंबा चला जाएगा। उसने पूछा क्या है कि इसकी लंबाई और चौड़ाई में अंतर कितना है, बहुत धांसू क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपको जब भी ऐसा पूछे, ऐसा कोई सा भी क्वेश्चन हो, तो उसको करना है अकॉर्डिंग टू ऑप्शन, ठीक है, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन करना है, दिमाग लगाओ, क्योंकि ऑप्शन के अकॉर्डिंग करेंगे अगर अपन तो अपने आंसर बहुत जल्दी आ जाएंगे, ठीक है। इसमें कुछ दे रखा होगा आपको ऑप्शन में, वो पूछ रहा है कि लंबाई और चौड़ाई में अंतर कितना है, भाई एक का अंतर है, दो का अंतर है, तीन का अंतर है, चार का अंतर है, किलोमीटर है क्या, किलोमीटर, एक किलोमीटर का अंतर, दो किलोमीटर का अंतर, तीन किलोमीटर का अंतर, चार किलोमीटर का अंतर, ठीक है, ये आपसे पूछ रहा है। तो इसको वैसे करने को तो लंबा चला जाएगा, अपन को टाइम वेस्ट थोड़ी करना, लंबा करना कोई 10th की पढ़ाई थोड़ी कर रहे हैं अपन, अपना कंपटीशन का पेपर फाइट करना है, एग्जाम फाइट करना है, तो शॉर्ट ट्रिक जितनी हो उतनी अप्लाई करनी है। तो वेरी इजी है, इन दोनों इक्वेशन में रख के देखो इनमें से कोई सी भी वैल्यू, ठीक है। अच्छा, लंबाई चौड़ाई का बीच का अंतर होगा वो जो भी होगा, सपोज अपन ने यहां पर वन रखा, लंबाई वन रखी, चौड़ाई टू रखी, दोनों को जोड़ूं तो सही बैठ रहा है क्या, तीन बैठ रहा है। तो मतलब अगर यहां इनमें से कुछ भी वैल्यू रख लें अपन, कोई जरूर नहीं है, कुछ भी रख लो, बस यहां बैठ जाना चाहिए। यहां मैं वन इंटू टू रखूं बैठ जाएगा क्या, बैठ गया। मतलब ऐसी वैल्यू सोचो जो बैठ जाए और आराम से ईजी होती है, बहुत गजब की ट्रिक है ये। वन इंटू टू, जब मैं लाइव टेस्ट लूंगा ना तब ऐसे क्वेश्चन और लूंगा तो आप अपने आप कर लोगे कि यस सही है, ठीक है भाई। यहां पर अगर आप दो प्लस दो सोचते चार, जो कि चार आ ही नहीं रहा था, मतलब इसकी जगह और इसकी जगह रखूं तो ये आना चाहिए, और ये तो जोड़ने पर, और इन दोनों को उसी वैल्यू को यहां रखूंगा क्योंकि लंबाई चौड़ाई की वैल्यू फिक्स हो चुकी है, अब वही यहां रखूंगा तो यहां पर दोनों का मल्टीप्लाई ये आना चाहिए, बिल्कुल सही बैठ गया वन और टू। इसका मतलब ये हुआ कि उसने पूछा कि दोनों का अंतर क्या है, इसका मान लेते हैं कि लंबाई दो है चौड़ाई एक है, या फिर कोई बात नहीं लंबाई एक है चौड़ाई दो है, कोई फर्क नहीं पड़ता।
बस उसने दोनों का अंतर पूछा था, तो दोनों का अंतर एक है, चाहे कैसे भी माइनस कर लो, ठीक है ना। दोनों का बीच का गैप पूछ रहा है तो बिल्कुल सही है, एक का दोनों के बीच में गैप है, अंतर है। ऐसे वाले क्वेश्चन बड़े गजब के हैं। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन कोई सी भी वैल्यू ऐसी रख के देखना यहां पर, बस बीच का जो अंतर होगा वो आपका आंसर होगा, ठीक है ना। ऐसा क्वेश्चन बहुत गजब का है, इसको ट्रिक को भी लिख लेना साइड में। अगला क्वेश्चन देखो, एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई से एक सेंटीमीटर ज्यादा है। बड़ा गजब का क्वेश्चन है। मान लेते हैं, मैंने वापस वही वाली बात बताई थी आपको कि जिससे कंपेयर कर रहे हैं अपन, किससे कंपेयर कर रहे हैं, चौड़ाई से। उसने कहा कि आयत की लंबाई चौड़ाई से एक ज्यादा है, तो मान लिया चौड़ाई अगर x है तो लंबाई हो जाएगी x plus one. समझ में आ गई? क्योंकि जिससे कंपेयर कर रहे हैं, जिससे तुलना की जा रही है, तो चौड़ाई को अगर x है तो लंबाई उसे एक ज्यादा है, x plus one, ठीक है। तथा परिमाप Perimeter 14 सेंटीमीटर है, ठीक है। Perimeter का मतलब परिमाप, परिमाप दे रखा है 14 सेंटीमीटर, और परिमाप का फॉर्मूला होता है दो ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, वही 14 है, ठीक है। लंबाई की जगह लंबाई रख लो, चौड़ाई की जगह चौड़ाई रख लो, एक ही बात है। लंबाई पहले रख दी मैंने, उससे क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। ये बराबर चौदह और इंटू टू, टू आ जाएगा इसके नीचे, एक ही बात है। मैं एक स्टेप खाना चाह रहा था लेकिन कोई बात नहीं, एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो अब देखो ये टू आ जाएगा इसके नीचे, तो ये तो हो जाएगा सात, ये तो हो जाएगा सात और एक्स एक्स हो जाएगा टू एक्स। थोड़ा एक स्टेप खा रहा हूँ भाई मैं ना, ये हो गया सात। कैसे? अरे दो इसके नीचे आ गया तो, तो हो गया सात, x x two x, two x plus one बराबर सात हो गया। तो टू एक्स बराबर छः, बाई वन इधर आ गया ना, माइनस का हो गया, तो एक्स की वैल्यू आ गई तीन, क्योंकि दो चला गया छह के नीचे, तो एक्स की वैल्यू दो आ गई। इसका मतलब चौड़ाई तो हो गई दो और लंबाई हो गई तीन, टू प्लस वन। पूछा क्या था, आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करो। आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, तो लंबाई कितनी दो, दो गुणा तीन यानी कि छह आपका आंसर हो जाएगा। एक ही बात है, वो चाहे लंबाई चौड़ाई इधर उधर रखो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, अपन को तो ऑप्शन पर टिक करना है। तो छह सेंटीमीटर स्क्वायर इसका जो है आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे देखो, आगे वाला क्वेश्चन है कि एक आयताकार खेत है, ठीक है, उसके विकर्ण की लंबाई, डायगोनल की लेंथ, काफी बढ़िया क्वेश्चन है। सपोज ये एक आयत है, ठीक है, ध्यान से समझना, ये इसका डायगोनल है, मान लेते हैं कि ये सत्रह है, सत्रह मीटर है मान लिया, और उसका परिमाप, परिमाप का फॉर्मूला होता है दो ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई, ये 46 है, तो सीधी सी बात है दो जाएगा छियालीस के नीचे, तो L प्लस बी कितना हो गया तेईस, ट्वेंटी थ्री हो गया, बिल्कुल इसको अपन ये लिख सकते हैं। और यहां आ जाओ वापस, इसको मैं अगर देखूं, अगर मैं इसको नाम भी दे सकता हूं ए बी सी डी, और आप सब जानते हो कि आयत का प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री होता है, तो ये एक त्रिभुज बन गया एबीसी, और एबीसी त्रिभुज में पाइथागोरस थ्योरम लग जाएगी, बिल्कुल सही बात है। और वैसे भी उनको पता है कि आयत का डायगोनल का फॉर्मूला मैंने आपको स्टार्टिंग में लिखा दिया था, यानी विकर्ण का फॉर्मूला हो जाएगा ए सी बराबर ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। आपको पता है वो एक्चुअल में ए सी के ऊपर भी स्क्वायर होता है, यहां से हटने के बाद में वो रूट लगता है। तो मैं चाहूं तो सुनो मेरी बात, इसको रूट को हटा के वापस भी लगा सकता हूं इसको, ये समझ गए ना आप, मतलब वो एक्चुअल में यही बना है। अरे चिंता ना करना, आप कहेंगे सर आपने तो ये बताया था, बिल्कुल सही है, यही होता है, यही होता है। लेकिन ये क्यों हुआ, क्योंकि यहां वाला जो स्क्वायर था वो रूट में बदला है। अगर मैं चाहूं तो उसको वापस हटा के स्क्वायर लगा दूंगा, है ना, बात एक ही है, क्योंकि पाइथागोरस थ्योरम ही है ये। आयत का विकर्ण कोई अलग से विकर्ण नहीं है, वो एक्चुअल में पाइथागोरस वाला कर्ण है, हाइपोटेनियस ही है वो, ठीक है ना। ये आधार ये लंब है, यानी ये बेस परपेंडिकुलर हाइपोटेनियस, ये चीज है। अब समझो इस बात को कि हमारे पास यहां पर क्या है, ए बी। ए बी का मतलब लंबाई है, वो ए बी का मतलब लंबाई है, तो अपन इस ए बी की जगह एल का स्क्वायर भी लिख सकते हैं, ये लो साहब लंबाई का स्क्वायर, और बी सी की जगह अपन चौड़ाई लिख सकते हैं, क्योंकि बी सी क्या है, चौड़ाई है, तो एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, सही बात है ना। और ए सी है सत्रह, तो सत्रह का स्क्वायर कर देंगे, सत्रह का स्क्वायर और यहाँ पर एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है। सत्रह का स्क्वायर होता है टू एट नाइन। और अब सुनो मेरी बात, यहां पर अपन यहां तक चलो आके रुक गए। अब एक स्टेप का समझना आप, हमें चाहिए खेत का क्षेत्रफल, और खेत का क्षेत्रफल का मतलब क्या हो गया, खेत कैसा है, आयताकार, मतलब हमें एल इंटू बी चाहिए। एल इंटू बी कितना होगा, बस यही हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो अब यहां पर थोड़ा दिमाग तो यूज करना पड़ेगा, प्रैक्टिस इज मोर इंपॉर्टेंट। इसको अपन क्या करेंगे, बोथ साइड स्क्वायरिंग कर देंगे, दोनों तरफ वर्क कर दो, मतलब एल प्लस बी का भी होल ट्वाइस कर दो और इधर ट्वेंटी थ्री का भी होल ट्वाइस कर दो। इसमें कोई ट्रिक काम नहीं करेगी भाई, इसको ऐसा करना पड़ेगा। यहां पर अपन जब इसको करते हैं तो ये खुलता है A square plus B square plus two A B, और तेईस का स्क्वायर होता है पाँच सौ उनतीस, ठीक है। अब ये इक्वेशन हमारे पहले आ चुकी है, देखो इक्वेशन वन दे सकते हो मतलब समझने के लिए। L square plus B square अपने आप में टू एट नाइन है, तो यहां पर एल स्क्वायर बी स्क्वायर देखो तो टू एट नाइन, ठीक है, और ये हो जाएगा आपके टू एल बी। हालांकि देखो मैं जानबूझ के बड़ा लिख रहा हूं, वरना आपको शॉर्ट में करना है। यहां पर टू एट नाइन लिखना है, उसको सीधा उधर भेजना, माइनस में जाएगा, वो सीधी सी बात है। तो ध्यान रखें, स्टेप्स कुछ छोटा लिखना सीखो। इसके बाद में करना क्या है, टू एट नाइन माइनस में चला जाएगा, तो टू एल बी मतलब टू एट नाइन इसमें से माइनस कर दो सीधा ही। नौ में से नौ गया तो जीरो, बारह में से आठ गया तो चार और दो, दो सौ चालीस से बचेंगे। नौ में से नौ जीरो, बारह में से आठ गया तो चार, चार में से दो गया तो दो, ठीक है। अब ये इधर चल जाएगा तो इसके अपॉन में आ जाएगा, यानी कि एल बी आ गया आपके एक सौ बीस। तो बस यही हमारा आंसर है, क्योंकि एल बी तो लाना था, एल बी का मतलब आयत का क्षेत्रफल होता है, तो एक सौ बीस मीटर है क्या, तो मीटर लगा दो।
ये आपका आंसर है। तो ये बड़ा इजी फॉर्मेट है, मैं भी आपको जानबूझ के सिखाना चाह रहा हूं, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो मैं भी सिखाना चाह रहा हूं इस वजह से है। तो आयत का क्षेत्रफल हो जाएगा 120 मीटर स्क्वायर, क्योंकि एरिया मीटर स्क्वायर में होता है, तो वो अपन को ध्यान रखना। बाकी आप इसको और एक दो स्टेप कम कर सकते हो, क्योंकि सीखते टाइम तो चलो खुला खुला सीख लेंगे, लेकिन वहां पर इससे भी छोटा करना है। लेकिन अभी मैं छोटा नहीं कराऊंगा, लाइव टेस्ट जब लूंगा तो बहुत वेरी शॉर्ट कराऊंगा, बिल्कुल पेन थोड़ा सा चलाएंगे पर, लेकिन एक बार ही मैं आपको पूरा समझा देता हूं। अगला क्वेश्चन देखो, ये गजब के क्वेश्चन, अब चार पांच क्वेश्चन ले रहे हैं, बहुत ऐतिहासिक है ये। क्या बोला मैंने? बहुत ऐतिहासिक है। इनको आपने बहुत बड़े बड़े सोल्यूशन किए होंगे, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट, आज के बाद आप इसमें कोई गलती नहीं करेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट ट्रिक है एक, उस ट्रिक को आप लिखने वाले हैं, ठीक है। उस ट्रिक को ये लिखो कि क्वेश्चन जब भी आपको ऐसा आए कि किसी आयत की लंबाई में इतने परसेंट की वृद्धि, चौड़ाई में इतने परसेंट की कमी, या फिर लंबाई में इतने की कमी, चौड़ाई में इतने की वृद्धि, मतलब दोनों में होनी चाहिए। लंबाई चौड़ाई में जब भी कमी वृद्धि या कमी कमी या वृद्धि वृद्धि कुछ भी हो, ठीक है, दोनों में लंबाई और चौड़ाई में जब भी कमी वृद्धि वाला क्वेश्चन हो तो एक ट्रिक है भाई। कौन सी ट्रिक है, एक बार फॉर्मूला चेक कर लेना। A plus B plus A B upon hundred. समझ में आ गया आपके? ये फॉर्मूला है, ये गजब का फॉर्मूला है। और इस फॉर्मूले से ऐसे कितना ही न जाने कितने ही बड़े बड़े क्वेश्चन आप सेकंडों में करोगे, सेकंडों में। ए और बी का मतलब क्या हो जाएगा, जहां पर ए और बी का मतलब हो जाएगा कि कितने परसेंट की कमी है कितने परसेंट की वृद्धि, मतलब जो वृद्धि कमी वाली बात है वो है। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना है, अगर वृद्धि है, वृद्धि है तो वैल्यू प्लस में लेनी है, ठीक है, वैल्यू प्लस में लेनी है, और अगर कमी है तो फिर उस वैल्यू को माइनस में लेनी है। बस इतना सा ध्यान रखना है। जैसे कि मैं इस क्वेश्चन को करके बताता हूं आपको। यहां पर क्या है कि किसी आयत की लंबाई 10% की वृद्धि, तो लंबाई को ए मान लो और चौड़ाई को बी मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो देखो 10% लिख दिया मैंने, 10 प्लस का लिखा मैंने क्योंकि वृद्धि है, 10% की वृद्धि है, और चौड़ाई में 10% की कमी, मतलब ए की वैल्यू मुझे लेनी है प्लस में 10, बहुत बात दिमाग में फिट कर लेना, और बी की वैल्यू मुझे लेनी है माइनस में 10, ये ध्यान रखना है। मतलब कमी को माइनस में लेना है, वृद्धि को प्लस में लेना है। ए और बी की वैल्यू फिक्स होने के बाद में तो कोई दिक्कत नहीं है, वैल्यू तो फिट करनी है, कर दो फिट। ए की जगह प्लस का 10, बी की जगह माइनस का 10। फिर देखो यहाँ पर एक बार प्लस लगाओ तो लगा दो, वैसे होना तो माइनस ही है वो, क्योंकि ए की जगह रखेंगे आप प्लस का 10 और बी की जगह रखेंगे माइनस का 10, ठीक है, अपॉन 100। अब देखो मैं कुछ चीजें बता रहा हूँ, ये अभी तो मैं आपको पूरा खोल के बता रहा हूँ, एक्चुअल में आपको सब ये सब भी शॉर्ट में करेंगे, आप पेन ही नहीं चलाएंगे, क्योंकि 10 से 10 कट गया, ठीक, 10 से 10 कट गया जीरो हो गया, 10 इंटू दस ये हो गया आपके माइनस का 100। पूरी बात को समझना, ये आपके हो गया माइनस का 100 और नीचे प्लस का 100, इससे कट गया तो माइनस वन आंसर आया इसका।
तो एक बात का ध्यान रखना है, जब आपका आंसर माइनस में आए, ये माइनस वन आया है, इसका मतलब माइनस का मतलब है कमी, इसका मतलब है एक परसेंट की कमी। क्यों क्वेश्चन क्या पूछा, तो बताओ इसके क्षेत्रफल में कितना परिवर्तन आया। तो आपको ये लिखना है कि अगर ऐसा हुआ दस परसेंट उसकी लंबाई में बढ़ोतरी हुई, दस परसेंट चौड़ाई में कमी हुई, तो इस प्रकार के इसके आयत के क्षेत्रफल में एक परसेंट की कमी आएगी। ये आपका आंसर हुआ। तो ध्यान रखें, इसके दूसरे शब्दों में आंसर आएगा एक परसेंट की कमी, ऑप्शन ए एक परसेंट की कमी, ऑप्शन बी एक परसेंट की वृद्धि, ऑप्शन सी अलग। तो ध्यान रखें आपको एक परसेंट की कमी वाले ऑप्शन पर टिक करना है। बताओ कैसी लगी ट्रिक, जरूर कमेंट करना, मजा आ गया होगा। ठीक है, जैसे दो चार क्वेश्चन और लेते हैं ऐसे। ये वाला देखो, एक आयत की लंबाई 50% कम कर दी जाती है, चौड़ाई में 80% की वृद्धि कर दी जाती है। ठीक है, तो देखो लंबाई ए और बी का खेल है पूरा ही। लंबाई में 50% की कमी का मतलब है ए को मान लो माइनस का 50, चौड़ाई में 80% की वृद्धि कर दी जाती है तो इसको मान लो प्लस का 80। फॉर्मूला क्या कहता है, ए प्लस बी। देखो ए प्लस बी, एक बार तो मैं पूरा बता रहा हूं, वरना आप सीधा लिखोगे 30, वहां एग्जाम में आप कैसे लिखेंगे, डायरेक्ट 30 लिखेंगे। अभी तो मैं फॉर्मेलिटी पूरी कर रहा हूं। फिर देखो plus A into B, A into B का मतलब दोनों का मल्टीप्लाई, तो दो तो लग गए जीरो, पांच अट्ठे चालीस, और माइनस प्लस माइनस होता है तो इस जगह भी माइनस ही आना है। अरे समझ तो गए ना, तो ये लो माइनस, और इसके नीचे है सौ, दो जीरो से दो जीरो कट, पीछे क्या बचा माइनस का चालीस और माइनस का पचास, तो माइनस के तो हो गए नब्बे और प्लस के थे अस्सी, तो आंसर आया माइनस का दस। और मैंने अभी कहा था कि जब आंसर माइनस में आता है इसका मतलब दस परसेंट की क्या है कमी। वेरी गुड, तो ध्यान रखें ऑप्शन ए रहेगा दस परसेंट की वृद्धि, लेकिन आपको बी पर टिक करना है दस परसेंट की कमी। समझ में आएगी नहीं आई? तो ये जरूर ध्यान रखना है, बहुत गजब का ट्रिक है ये। ये तो समझ में आ गया होगा कि यहाँ दो जीरो से दो जीरो कट गया, यहाँ सिर्फ माइनस चालीस ही बचा, तो माइनस चालीस और माइनस पचास, माइनस माइनस के जुड़ तो जाएंगे लेकिन साइन अपना ही रखेंगे, क्योंकि ये ऐसा मान लो कि इनका सरनेम है, ठीक है ना, वो अपने पास रखेंगे। तो माइनस के पचास और माइनस के चालीस माइनस के नब्बे, ठीक है ना। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कितने ही बड़े क्वेश्चन ऐसे ट्रिक मतलब परसेंटेज वाले हो, आपको ट्रिक से करना है। अगला क्या है, विरंजन के उपरांत एक तौलिया की लंबाई में बीस परसेंट कमी तथा चौड़ाई में दस परसेंट की कमी हो गई। ये तो खैर कोई दिक्कत नहीं, ऊपर वाला भाई क्वेश्चन ही है, ऐसा ही है, आपको क्वेश्चन यहां से समझना है।
इसको काट देना बिल्कुल, ठीक है। यहां से मान लो एक तौलिया की लंबाई में, एक तौलिया की लंबाई में 20 परसेंट की कमी, इसका मतलब ए की वैल्यू हो जाएगी माइनस बीस। चौड़ाई में 10 परसेंट की कमी, अच्छा दोनों ही माइनस है, माइनस दस कोई दिक्कत नहीं, बीस परसेंट की कमी लंबाई में, दस परसेंट की कमी चौड़ाई में, तो इसके क्षेत्रफल में ओवरऑल कितने की कमी पड़ जाएगी, तो देख लेते हैं। माइनस बीस माइनस दस, क्योंकि A B A plus B हो गया ना, plus plus A into B, A into B का मतलब है माइनस का बीस इंटू माइनस का दस। मैं स्टेप खा भी सकता था लेकिन आज आज तो पूरा ही सिखाऊंगा, ठीक है। तो ध्यान रखें ये तो हो गया माइनस का तीस भाई माइनस बीस और माइनस माइनस का तीस, इन दोनों को जब गुणा किया तो माइनस माइनस हो गया प्लस, और ये हो गया टू हंड्रेड और नीचे वन हंड्रेड है, दो जीरो से दो जीरो कट गया, तो माइनस तीस प्लस दो हुआ, तो आंसर आया माइनस का अट्ठाईस। माइनस का ट्वेंटी एट का मतलब क्या हुआ कि ओवरऑल आपके अट्ठाईस परसेंट की क्या हो गई, कमी हो गई, ठीक है ना, अट्ठाईस परसेंट की कमी हो गई क्योंकि आंसर माइनस में है, और अगर आंसर प्लस में आता तो अट्ठाईस परसेंट का फायदा हो जाता, है ना। जबरदस्त क्वेश्चन। तो मतलब परसेंटेज के क्वेश्चन चाहे कैसे भी आए, कितने भी बड़े से बड़े क्यों ना आ जाएं, आपको पूछ के आएंगे। बहुत गजब गजब के क्वेश्चन है, ठीक है ना, बहुत शानदार। अगला देखो, एक आयत की लंबाई में 50% वृद्धि, चौड़ाई में 50% कमी करने पर नए आयत का क्षेत्रफल पहले आयत की कितना अधिक या कितना कम। क्वेश्चन कैसा भी घुमाए कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें तो ट्रिक का पता है कि कमी और ज्यादा वाली बात कर रहा है, तो हमें मान के चलना है ए की वैल्यू 50% की वृद्धि है तो ए की वैल्यू प्लस का 50, और बी की वैल्यू क्या है 50% की कमी है तो माइनस का 50। वेरी इजी, आओ इधर करते हैं। ए प्लस बी, ये लो साहब, हालांकि जीरो हो चुका है लेकिन फिर भी फॉर्मेलिटी कर रहा हूं पूरी, आज आज तो पूरा सीखेंगे, लाइव क्लास में नहीं सीखेंगे, वहां तो सिर्फ ट्रिक काम करेंगे। A into B, A into B का मतलब क्या हुआ पचास इंटू पचास, लेकिन आंसर माइनस में आएगा भाई क्योंकि प्लस माइनस गुणा हो रहा है ना दोनों, यहाँ तो ये भी आएगा ना, तो माइनस का आ गया पांचम पच्चीस और दो लग गए जीरो और नीचे आ गया सौ, अरे सही है ना, दो जीरो से दो जीरो कट, ये हो गया जीरो, आंसर है माइनस का पच्चीस, ठीक है। और माइनस का पच्चीस का मतलब ये हुआ कि पच्चीस परसेंट की क्या हो गई कमी। किसी के डाउट हो तो मैं थोड़ा खोल के बता देता हूं, देखो मैंने कैसा किया, क्योंकि जरूरी नहीं है अपने आप को अपन सबके बराबर मान के चलें, कोई जरूरी नहीं है, अपन जीरो से भी खूब बच्चे जीरो से भी सीख रहे हैं, ठीक है, तो बिल्कुल जीरो सिखा देता हूं। देखो फॉर्मूला यह था कि A plus B plus A B upon hundred, बिल्कुल सही है। ए की जगह अपने पचास रखा, बी की जगह माइनस पचास रखा, ठीक है ना, फिर यहां प्लस था, फिर यहां पर ए की जगह पचास और इस बी की जगह माइनस पचास, दोनों मल्टीप्लाई में और नीचे सौ है।
तो मैंने इनको पहले ये माइनस प्लस तो कट जाता है, जीरो हो गया तो जीरो हो गया, जीरो लिखने की कोई जरूरत भी नहीं है। इन दोनों को गुणा किया था मैंने, तो पांच इंटू पांच पच्चीस हो गए और दो लग गए जीरो। ये वैल्यू प्लस की, ये वैल्यू माइनस की, जब प्लस माइनस आपस में गुणा होते हैं तो हमेशा आंसर माइनस में आता है। और नीचे सौ का सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गया, तो पीछे क्या बचा, ये तो वैसे ही जीरो रखा था, सिर्फ माइनस का पच्चीस बचा था, और माइनस के पच्चीस का मतलब है कमी। तो सीधी सी बात है, ओवरऑल इस हिसाब किताब के अंदर पच्चीस परसेंट की कमी हो गई, ठीक है ना, है ना शानदार क्वेश्चन, बिल्कुल शानदार क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है, एक आयत की लंबाई में 25% वृद्धि कर दी जाती है, इसकी चौड़ाई में कितने प्रतिशत कमी की जाए। अब यहां पर आप तुरंत दिमाग घूम गया आपका कि यहां पर तो जो है ना लंबाई और चौड़ाई दोनों में नहीं कर रहे, दोनों में नहीं कर रहे तो फिर यहां पर ट्रिक नहीं लगेगी, यहां पर ट्रिक नहीं लगेगी, यहां पर सोल्यूशन करना पड़ेगा, क्योंकि वो बात मैंने आपको पहले ही बता दी थी कि दोनों में लगे। जैसा क्वेश्चन ये था, एक था, दो था, तीन था, चार था, है ना, चार क्वेश्चन अपने इस ट्रिक से किए, चारों क्वेश्चन में आज की बात कोई डाउट नहीं रहेगा। लेकिन यहां है कि वो आयत की लंबाई में 25% की वृद्धि कर रहा है बस। अब आपसे पूछ रहा है कि चौड़ाई में कितने प्रतिशत कमी करूं, कमी कर दूं कि उसके क्षेत्रफल में कोई परिवर्तन ना हो। अब ऐसा क्वेश्चन जब भी आ जाए आपको, ये तो भाई अपन को किसी को ही नहीं पता कि लंबाई कितनी चौड़ाई कितनी, लेकिन वो अपन को खिलाना चाहता है परसेंटेज में, और जब हम परसेंटेज में जब खेलते हैं तो परसेंटेज का मतलब 100 होता है, परसेंटेज का मतलब क्या होता है 100। तो मान लेते हैं कि लंबाई भी 100 और मान लेते हैं कि चौड़ाई भी 100। ऐसे केस में लंबाई चौड़ाई को 100 100 मान के चलना है, ठीक है, कि 100 100 परसेंट, क्योंकि हर कोई अपने आप में 100% होता है। अरे भाई कोई आदमी साढ़े छह फीट का है, छह फीट का है, कोई आदमी चार फीट का है, तो चार फीट का है तो भी अपने आप में तो सौ परसेंट ही है ना वो, और छह फीट वाला अपनी जगह अपने आप में सौ परसेंट है। वही वाली चीज है, ये परसेंट है। तो सपोज लंबाई भी सौ परसेंट और चौड़ाई भी सौ परसेंट मान लेते हैं। अब उसने कहा कि लंबाई में लंबाई में 25% की वृद्धि कर दी तो लंबाई 125 हो गई। चौड़ाई में कुछ, अब कह रहा है कि चौड़ाई में क्या करें, तो 100 तो पहले से ही थी भाई, चौड़ाई में कितने प्रतिशत की कमी करें, 100 थी, इसमें कितने प्रतिशत का मतलब है माइनस, कमी का मतलब माइनस, तो मान लेते हैं कि माइनस एक्स परसेंट की कमी करें, एक्स की कमी करें, मान सकते हैं ना, तो उसके कोई क्षेत्रफल में कोई फर्क ना पड़े, ये बात आपको समझनी, ठीक है। और हमें पता है कि एक्चुअल में जो इसका एरिया क्या होता है, एल इंटू बी, भाई इसका एक्चुअल में एरिया क्या होता है, एल इंटू बी होता है। अब हम क्या कर रहे हैं, अब 125 तो लंबाई हो गई और चौड़ाई होगी 100 माइनस एक्स, कितने की कमी करें पता नहीं था ना, तो वो हो गई, तो अपन कर लेंगे इसको इंटू चौड़ाई है आपकी 100 माइनस एक्स, मतलब ये चौड़ाई है पूरी, ये आपकी लंबाई है। बारी बारी मल्टीप्लाई करो, एक बार 100 से करोगे तो ये लो साहब ये हो गया, और इससे करोगे तो ये आपके 125 क्या हो गया आपके 125 एक्स हो गया। और ये आपको पता ही 100 इंटू सौ है ही भाई, ये तो 100 इंटू सौ है ना, तो ये सौ इंटू सौ है ही अपने, ये चलते रहेंगे सौ इंटू, एक तरीका और बताऊंगा अभी रुको, है ना। चलिए अब क्या होगा, ये सौ इंटू सौ हो गया, ये अपना कंटिन्यू, चलो कोई दिक्कत नहीं। क्यों? क्योंकि एक्चुअल में तो वो था, एक्चुअल में तो सौ इंटू सौ ही है, लेकिन हमारे इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अब लंबाई चौड़ाई ये हो गई। तो यही वो है, बात एक ही है, क्योंकि उस किसी भी क्षेत्र में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए, कोई परिवर्तन नहीं होगा। अब ये दस हजार हो गए, इसको भेजेंगे अपन, या फिर इसको इधर लिया हो, एक ही बात है, इस दस हजार को इधर लिया हो, तो यहां बच गए पच्चीस सौ, अरे सही है ना, ढाई हजार तो बचेंगे, और एक सौ पच्चीस को उधर भेज दो, वेरी इजी, ताकि वैल्यू सारी प्लस में बन जाए। मतलब ये दस हजार इधर आएंगे, भाई दस हजार कैसे भाई, सौ इंटू सौ चार जीरो लग गए ना, तो साढ़े बारह हजार में से दस हजार चले गए तो ढाई हजार बच गए, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी ढाई हजार, ये एक सौ पच्चीस के नीचे आ जाएंगे, इसके नीचे आ जाएंगे एक सौ पच्चीस, तो एक सौ पच्चीस दूना तो बीस, यानी कि सीधा सीधा आ गया आपके एक्स की वैल्यू बीस। तो इसका मतलब क्या हुआ कि उसने पूछा कि कितने प्रतिशत की कमी की जाए, तो बीस प्रतिशत की कमी कर दो, ये आपका आंसर है, यानी कि उसके किसमें, चौड़ाई में। तो हमने चौड़ाई को क्या माना था, ये बीस, कैसे कि सीधा सीधा आंसर आ गया बीस, तो बीस प्रतिशत की कमी कर दो, सीधी सी बात है। या फिर एक तरीका और है, एक बार आप इसको उतारना चाहो तो उतार लो, ठीक है, ओके। अब समझना मेरी बात को, इसको मैं दोबारा एक, एक छोटा छोटा भी है, थोड़ा सा लंबा गया, लेकिन कोई बात नहीं, तरीका बड़ा शानदार था। अब हम चलते हैं वापस, बहुत कुछ सीखेंगे, बहुत कुछ सीखने का मौका है आपके पास में। ये देखो, एक्चुअल मान लेते हैं कि दोनों सौ सौ है, कि लंबाई भी सौ मान लेते हैं और चौड़ाई भी सौ, कुछ भी मान सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब उसने क्या कहा कि लंबाई है ना, उसमें पच्चीस परसेंट की वृद्धि कर दी जाती है, तो लंबाई तो हो गई चलो एक सौ पच्चीस, चौड़ाई में कितने करें पता नहीं, एक्स मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। एक बार ये सौ सौ का आप एक मिनट के लिए भूलना, एक मिनट वापस लाऊंगा मैं इसके ऊपर। चलो एक्स मान लेते हैं कि मान लेते हैं कि एक्स परसेंट की कमी करें, ठीक है, और उसमें एक सौ पच्चीस हो गया, ठीक है। तो अब हमें पता है कि एल इंटू बी ओरिजिनल तो हमारा यही रहेगा, ये सौ इंटू सौ, ठीक है, वही अब ये वाला हो जाएगा एक सौ पच्चीस इंटू एक्स। अब ये तो है आपका सौ इंटू सौ, ये तो है आपका सौ इंटू सौ, ठीक है ना, सौ इंटू सौ का मतलब है दस हजार, ठीक है। अब डायरेक्ट एक सौ पच्चीस नीचे आ जाएगा, यानी कि सौ इंटू सौ का मतलब होगा आपके दस हजार, डायरेक्ट एक सौ पच्चीस नीचे आ गया, एक्स इधर आ गया, तो एक सौ पच्चीस की टेबल से हजार आठ बार करते हैं, जीरो लग गया यहाँ पर, तो एक्स की वैल्यू आ गई अस्सी। लेकिन ध्यान रखना चौड़ाई थी कितनी एक्चुअल में सौ, और अब अब वो चौड़ाई रह गई अस्सी। इसका मतलब क्या हुआ कि बीस परसेंट की कमी हमें अगर करते हैं तब दोनों का एरिया बराबर रह जाता है। तो ये भी एक तरीका है। अब आपको सौ में से माइनस करना पड़ेगा अस्सी, और वो डायरेक्ट आंसर आ गया था, ठीक है। जो आपको अच्छा लगे दोनों ही कर सकते हो, मैंने पूरा खोल के आपको बता दिया। ये भी बहुत गजब का क्वेश्चन है, परसेंटेज वाला ही क्वेश्चन था, ठीक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है मेरे हिसाब से, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना। तो अब आज का सेशन मेरे हिसाब से यहीं रखते हैं, कारण है इसके पीछे, क्योंकि मैं आपको एकदम कहता ना कि हाई, बिल्कुल हाइपर नहीं करना चाहता कि आपके पास में इतना लोड हो जाए कि ये क्या गणित हो गई इतनी, है ना। तो बिल्कुल आराम से अपन लेना चाहते हैं इसको, सेशन को। और आज अपने क्या पढ़ा कि मैंने कहा था कि एक बहुत गजब का सेशन मैंने स्टार्ट किया आज से आपका। अपने पढ़ा है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल का अभी Part-01 है ये, बहुत कुछ सीखेंगे, 6-7 टॉपिक पूरे ही हैं, लेकिन आपके लिए चाहे वो सीईटी का एग्जाम दो, चाहे आप कोई सा भी और भी एसएससी का एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप अभी ये जो आपका एग्जाम तो खैर है ही है पशु परिचर का, इसका एग्जाम दे रहे हो, और भी कोई से भी एग्जाम दो, उन सब में आपके ये जो टॉपिक मैं करा रहा हूं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल आराम से चलेंगे, डेली की क्लास मिलेगी। आज थोड़ा लेट हो गए, अब मैं आपको डेली आपको दिन में एक क्लास अपलोड कर दूंगा, टाइम टेबल फिक्स कर देंगे, थोड़ा एक दो दिन में एडजस्ट कर लेंगे, परमानेंट क्लास मिलेगी। बस आपको 15 दिन मुश्किल से मेरे साथ आप रहो, 15 डेज और मैथ्स कंप्लीट कर लेंगे बहुत शानदार, बहुत शानदार तरीके से, ठीक है। तो ये आज का Part-01 कैसा लगा जरूर कमेंट करें। अच्छा रिस्पॉन्स आया, अच्छे पढ़ने वाले रहेंगे तो इतना ही बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ाएंगे, ये तो तय है। बाकी जो राजी होना चाहता है तो फिर वो यहाँ से जा सकता है। हम यहाँ पर आपको तरीके से मेहनत कराएंगे, बिल्कुल ईजी इजी परोसने की आदत नहीं है, वो चीज़ कराएंगे जो एग्जाम में भी आएगी। आपने भी देखा होगा वेरी ईजी क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन है। 10वीं लेवल के एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन भी खूब सारे इसके अंदर, ध्यान रखना इस चीज़ का। पशु परिचर में एज इट इज आपको इसी टाइप के, इससे ऊपर नहीं मिलेगा आपको, ये तय है। इनको ढंग से पढ़ते रहना। फिर अपन मिलते हैं वापस आयत से ही शुरू करेंगे, ठीक है। उसके बाद में वर्ग की तरफ जाएंगे, उन सबको रोम्बस यानी समचतुर्भुज वगैरह जाएंगे, समलम के पास में भी जाएंगे, वृत्त के पास, वो फिर अब मतलब पहले टू डी कंप्लीट करेंगे, फिर थ्री डी कंप्लीट करेंगे। तो बड़े तरीके से काम करने वाले हैं। कोई भी डाउट रह गया हो तो आप कमेंट में लिख देना कि जैसे कि कह दिया साहब 50 मिनट के ऊपर या 50 मिनट के जीरो दो सेकंड के ऊपर ये हमारा सर डाउट है, उसका सोल्यूशन आपको नेक्स्ट पार्ट में करा दूंगा, या फिर कमेंट से अगर होगा तो कमेंट का रिप्लाई कमेंट से भी दे देंगे, ठीक है। ये था Part-01, जरूर कमेंट करना कैसा लगा, ठीक है, ओके।